आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के कुछ कॉमन, कुछ बेसिक क्वेश्चन जो कि परीक्षा में हमेशा रिपीट ही होते हैं, कुछ क्वेश्चन कॉमन होते हैं, तो उन्हीं के बारे में आपको बताने वाले हैं। अगर आप इनको तैयार कर लेंगे तो आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो जो भी हमारे BA 3rd semester के छात्र हैं जिनकी परीक्षाएँ लगी हुई हैं उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो चलिए आते हैं आज की इस वीडियो के पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है कि भैया महिला आंदोलन, लगभग लगभग क्वेश्चन इसमें आंदोलन से जुड़े आते हैं जो भी थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा होती है सोशोलॉजी में, ये सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण हो, चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखना है कि 19वीं सदी का जब शुरुआत हुई आरंभ में महिलाओं की जो कंडीशन थी, स्थिति थी, ठीक है, उनमें बहुत सारी समस्याएं आई, ठीक है। और समस्याएँ तो आई लेकिन उसको समाधान करने के लिए, उसको सुधारने के लिए बहुत सारे जो हमारे समाज सुधारक हैं उन्होंने अपना अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग ढंग से कार्यक्रम बनाकर उनकी दशा में सुधार लाने का बहुत अथक प्रयास किया। यानी कि आप सभी देखते हैं कि महिलाओं को पुरुष की अपेक्षा बहुत ही पीछे पीछे देखा जाता है। मतलब कि कुल मिला के हमारा जो सिस्टम है समाज में यही चलता है कि पति कमा रहा है और जो महिला है उसकी पत्नी है वो घर में खाना दाना बनाए और सब्जी बनाए और खाना बनाए और ठीक है बर्तन धुले, बस यही झाड़ू पोछा करे बस, ठीक है। लेकिन हमारे बहुत सारे ऐसे समाज सुधारक हैं जिन्होंने ये कहा है कि जो पुरुष हैं, ठीक है, और जो महिलाएँ हैं, महिलाएँ किसी भी पुरुष से कम नहीं है। अगर पुरुष कोई नौकरी कर सकता है, पुरुष कोई हार्ड वर्क कर सकता है, तो महिला भी कर सकती है। महिलाओं को भी बराबर हिस्सेदारी दी जाए और उनको उतनी ही, ठीक है, जिम्मेदारी और उतने ही उनको, ठीक है, सुविधाएँ दी जाए जितनी एक पुरुष को दी जाती हैं, ठीक है। तो वही पर यहाँ पर वही चीज़ के बारे में बताया गया है कि नज़रिए से पुरुष को देखा जाता उस नज़रिए से महिला को भी देखा जाए, ठीक है, उनके साथ ना इंसाफ़ी नहीं हो, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है कि उनके कार्यक्रम बनाकर उनकी दशा में, उनके कंडीशन में सुधार, ठीक है, का प्रयास किया है। महिला आंदोलन एक बहुत बड़ा आंदोलन किया गया जिसका नाम है महिला आंदोलन। इसमें पुरुष का भी योगदान रहा, मतलब कि एक आंदोलन हुआ जिसमें बहुत सारी महिलाएँ, बहुत सारे संगठन की जो महिलाएं महिलाएँ जो होती हैं वो हेड होती हैं, जो पिछड़े वर्ग की महिलाएँ हैं, जो पिछड़ी हुई हैं या फिर जिनको लोग, ठीक है, एकदम मतलब कि एकदम गलत निगाह से देखते हैं, ठीक है, तो उन सभी के लिए महिला संगठन ने और काफ़ी पुरुषों ने एक आंदोलन छेड़ा और उस आंदोलन में पुरुषों का भी योगदान रहा। कुछ अग्रणी महिलाओं ने स्वतः अपने प्रयासों से महिलाओं की समस्याओं के समाधान के लिए प्रयास किए। अनेक संगठनों जैसे ब्रह्म समाज संगठन, आर्य समाज, ठीक है, प्रार्थना सभा, एनी बेसेंट, ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी आदि का सहयोग महिला आंदोलन में रहा। ये कुछ संस्था, ठीक है, संगठन थे और जब ये महिला आंदोलन हुआ तो इन सभी का बहुत ज़्यादा योगदान रहा। इन सभी संस्थाओं का इनके माध्यम से ही पूरी तरह से सुचारू रूप से आंदोलन चल पाया।
और आंदोलन का मतलब यही होता है कि किसी चीज़ की मांग के लिए, किसी चीज़ की पूर्ति के लिए या फिर कोई गलत चीज़ हो रही है तो उसको सुधार के लिए आंदोलन किया जाता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग आए दिन देखते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में अभी आपने देखा था कि पूरे देखिए उत्तर प्रदेश में, हालाँकि पूरे भारत में क्या सिस्टम था, आप लोगों ने देखा था? आपने देखा था कि जितने भी ए, हमारे ड्राइवर, जितने भी ड्राइवर लोग थे, वो चाहे ट्रक ड्राइवर हो, चाहे कार ड्राइवर हो, चाहे टैक्सी ड्राइवर हो, जितने भी ड्राइवर होते सभी ने क्या किया था, हड़ताल कर दिया था, ठीक है। और एक तरीके से वो सभी जितने भी भाई आ, ट्रक से बहुत सारा खाने का सामान आता है जाता है, तो वो पूरी तरह स्थगित हो गया था और महँगाई चरम सीमा पर बढ़ने लगी थी, ठीक है। तो बहुत सारे जो ड्राइवर थे उन्होंने क्या किया था, एक तरीके से हड़ताल करके आंदोलन ही तो किया था, ठीक है। वो किसी चीज़ की डिमांड कर रहे थे या फिर किसी चीज़ की डिमांड की जाती है या किसी चीज़ की मांग की जाती है जो लीगली हो, या फिर किसी चीज़ को गलत समाज में हो रहा हो तो उसको सुधार के लिए आंदोलन किया जाता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी प्रकार आपको लिखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में रिपीट हो चुका, तो ध्यान रखेंगे, ये हमेशा फंसता ही फंसता है। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण आंदोलन के बारे में क्या आप जानते हैं या फिर पर्यावरण आंदोलन के बारे में बताइए। तो पर्यावरण आंदोलन संपूर्ण पर्यावरण में उन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किया जाता है ताकि संपूर्ण जो पर्यावरण है, ठीक है, जिसमें प्राकृतिक पर्यावरण, सामाजिक, सांस्कृतिक पर्यावरण दोनों सम्मिलित है, ठीक है, और संरक्षित रह सके। पर्यावरण आंदोलन का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो पर्यावरण संरक्षण के लिए होता है। इसके अंतर्गत उन नीतियों और प्रथाओं में संशोधन की बात की जाती है जो पर्यावरण के लिए हितकार नहीं है, ठीक है। प्रमुख पर्यावरणीय आंदोलन के उत्तराखंड का सुंदरलाल बहुगुणा का चिपको आंदोलन, भागीरथी और टिहरी परियोजना संरक्षण आंदोलन, मध्य प्रदेश और गुजरात का नर्मदा बचाओ आंदोलन आदि प्रमुख है। पर्यावरण आंदोलन के नाम पे कुछ आंदोलन जो परिचित हैं, जो जाने जाते हैं, उसमें मध्य प्रदेश और गुजरात का नर्मदा बचाओ आंदोलन है, ठीक है, और भागीरथ और टिहरी परियोजना, ठीक है, आंदोलन है, बहुगुणा का चिपको आंदोलन है, ठीक है। ये कुछ प्रमुख आंदोलन है जो कि पर्यावरण के लिए किए गए हैं। तो पर्यावरण में सुधार आए, पर्यावरण को जो पूरी तरह लोग दूषित करने का प्रयास कर रहे हैं या फिर दूषित हो रहा है, ठीक है, और जो ठीक है, तो इसके लिए ये लोग आंदोलन करते हैं कि ताकि हम पर जी भाई हम लोग कहाँ पर रहते हैं, एक पर्यावरण में ही रहते हैं। हमारा जो चारों तरफ जो लोग हैं, चाहे वो जो भी चीज़, हम किसी न किसी पर्यावरण में घिरे होते हैं, ठीक है। तो ये आपकी जो चारों ओर होता है इसी को हम पर्यावरण कहते हैं, ठीक है। तो यह पर्यावरण जब तक शुद्ध नहीं रहेगा तब तक आपका जीवन अच्छे से नहीं चल पाएगा, ठीक है। अच्छे से मतलब ये कि आपको बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती हैं, बहुत सारे आप लोगों को समस्याएँ हो सकती है अगर आपका पर्यावरण शुद्ध नहीं रहेगा, ठीक है। तो उससे आपको बहुत सारी हानियाँ हैं, आपके शरीर की हानियाँ भी हैं, आपके जो, ठीक है, समाज में है उन लोगों की, ठीक है, जो सोच है उनमें बहुत सारी समस्याएँ आएँगी। तो पर्यावरण आंदोलन बहुत ही ज़रूरी है और समय समय रहते होना चाहिए, तभी पर्यावरण में सुधार भी होता रहेगा, ठीक है।
अगला प्रश्न है भैया कि दलित की धार्मिक, ठीक है, निर्योग्यताओं की व्याख्या कीजिए। दलितों से जुड़ा एक क्वेश्चन परीक्षा में देखने को मिलेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, पक्का हमेशा आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भैया है कि घरेलू हिंसा के प्रमुख स्वरूप, ठीक है, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है कि प्रगति तथा विकास में अंतर बताइए, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल ढंग से यहाँ पर इस उत्तर को पेश किया गया है ताकि आप एकदम जैसे आठवीं नौवीं वाले क्लास में बच्चों को नहीं दिया जाता कि अंतर आप लोग कैसे तैयार करेंगे, सेम वैसे ही बिल्कुल आसान भाषा में एक तरफ प्रगति कर दिया गया है, एक तरफ विकास कर दिया गया है, ठीक है। तो प्रगति में इच्छित परिवर्तन है, ठीक है, प्रगति एक इच्छित परिवर्तन है, अतः इसमें दिशा पूर्व निश्चित होती है, जबकि विकास जो होता है ये कल्याणकारी परिवर्तन होता है जो आर्थिक विकास तथा भौतिक समृद्धता से संबंधित है, ओके। और प्रगति, ठीक है, प्रत्यक्ष रूप से मूल्य निर्णय से संबंधित होती है, जबकि विकास मुख्य से अप्रत्यक्ष रूप से संबंधित होता है। प्रगति में परिवर्तन के कारण एक अवधारणा अपने अंतिम स्तर को प्राप्त होती है, जबकि विकास अंतिम स्तर की ओर ले जाने को एक साधन हो सकता है। तो इस प्रकार प्रगति और विकास के बारे में लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है परीक्षा में, तो ध्यान रखेंगे, तैयार कर लेंगे, ठीक है, फंसेगा पक्का, ओके। सांस्कृतिकरण कई बार परीक्षा में भी आ चुका है, तो सांस्कृतिकरण जो होता है इसकी प्रक्रिया संक्षिप्त में विवेचना कीजिए। तो इसका उत्तर लिखना है कि हमारे एक प्रमुख विद्वान है, लेखक है, जिनका नाम है डॉक्टर श्रीनिवास जी। इन्होंने कहा है कि सामान्य रूप से सांस्कृतिकरण एक जाति को जातीय, ठीक है, ठीक है, संस्तरण में ऊंचा पद प्राप्त करने के योग्य बनाता है। संस्कृत की प्रक्रिया के अंतर्गत केवल उच्च जाति के रीति रिवाजों और आदतों को ही नहीं, बल्कि उनके विचारों और मूल्यों और उनके आदर्शों को भी ग्रहण किया जाता है, यानी कि एक्सेप्ट किया जाता है। वंश समूह के क्षेत्र में सांस्कृतिकरण वंश के महत्व पर जोर देता है और इसलिए उच्च वंश के साथ समरूपता स्थापित करना भी सांस्कृतिकरण की, ठीक है, प्रक्रिया में आता है, ठीक है। तो सांस्कृतिकरण प्रक्रिया में होता यही है सिंपल सा कि जो अक्सर जो निम्न जातियां यानी कि जो नीचे जात की, मतलब जी नीचे जात के जो लोग होते हैं, ठीक है, ठीक है, इनको ऊपर की ओर गतिशीलता के रूप में यानी कि ऊपर की ओर बढ़ाया जाए और इनको मनोबल बढ़ाया जाए, इनकी जो, ठीक है, जातियां हैं जो इनमें आप लोग एक तरीके से बोल सकते हैं कि इनको गतिशील मतलब कि आगे की ओर बढ़ाया जाए, ठीक है। इसी के रूप में हम सांस्कृतिकरण की प्रक्रिया को देखते हैं और ये एक प्रोसेस है, ठीक है, जिसके माध्यम से निम्न जातियों को ऊपर की ओर बढ़ाया जाता है और ऊपर की ओर गतिशील बनाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार सिंपल सा परिचय लिखेंगे। आप अपने अनुसार भी इसका उत्तर तैयार कर सकते हैं इंटरनेट गूगल पे। फिलहाल ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आने की पूरी उम्मीद है।
सामाजिक उद्विकास की अवधारणा, ये भी प्रश्न कई बार परीक्षा में आ चुका है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि शाब्दिक रूप से किसी वस्तु के फैलने अथवा बढ़ने की प्रवृत्ति को उद्विकास कहते हैं। ठीक है, शाब्दिक रूप से कोई भी वस्तु है उसके फैलने अथवा बढ़ने की जो प्रोसेस होता है, प्रवृत्ति होती है, ठीक है, उसको हम उद्विकास कहते हैं। यद्यप प्रत्येक वस्तु का बढ़ना फैलना उद्विकास नहीं होता, तो उदाहरण के लिए मिट्टी के बढ़ते हुए ढेर को उद्विकास नहीं कहा जाएगा। वास्तव में उद्विकास का संबंध उस फैलाव से है जिसमें कोई भी वस्तु सरल अवस्था से जटिल अवस्था में आ जाती है। उद्विकास को हम निम्न सूत्र द्वारा प्रकट कर सकते हैं, जैसे कि निरंतर परिवर्तन प्लस निश्चित दिशा प्लस गुणात्मक अंतर प्लस ढांचे व कार्य में भिन्नता बराबर उद्विकास। ठीक है, तो इन सभी को हम एक प्लस करेंगे तो वहाँ पर उद्विकास आता है। तो एग्जाम्पल्स में समझ लेते हैं, जैसे कि कोई कुम्हार होता है, वो पहले क्या करता है, मिट्टी के बर्तन या मिट्टी का घड़ा बनाता है। ठीक है, तो पहले वो मिट्टी को ठीक गूंदता है, गूंदने के बाद उसमें कुछ मटेरियल होते हैं जो मिलाए जाते हैं, मिलाने के बाद फिर वो ठीक है, कच्चा मिट्टी का घड़ा तैयार करता है। घड़ा तैयार करने के बाद फिर कच्चा होता है, उसके बाद फिर उसको पकाता है। ठीक है, तो वो क्या हो रहा है भैया, धीरे धीरे उसका बढ़ रहा और उसका विकास जो मतलब वो एक तरीके से फैल रहा है। ठीक है, वो किसी भी वस्तु का बढ़ना एवं फैलना उसमें होता है। भाई जब पहले जब पका रहेगा तो वो शायद ठीक है कम रहेगा स्ट्रॉन्ग, फिर वो बढ़े हल्का हल्का थोड़ा मतलब कि बढ़ जाता है ताकि वो पक जाए। ठीक है, तो इस प्रकार आप लिखेंगे। इसी तरह आप और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको बताया है। एक बैलून का एग्जाम्पल ले सकते हैं, गुब्बारे का, तो जो गुब्बारा पहले कैसे बनता फिर वो ऐसे रहता, फिर फुलाने पे ऐसे बढ़ता, उसके आकार में, उसके गुण में, ठीक है, उसके परिवर्तन भी होता है उसमें। ठीक है, तो गुब्बारा भी एक बड़ा, बहुत बड़ा उदाहरण है, ध्यान रखेंगे। ओके, उद्विकास की कुछ विशेषताएं हैं, अगर आपके पास समय तो बेशक इनको ध्यान दे लेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम वही प्रश्न बता रहे हैं जो हंड्रेड परसेंट उम्मीद है आने की परीक्षा में। ठीक है, इन्हीं में से प्रश्न आएंगे, अलग कहीं से कुछ नहीं आएगा। सामाजिक परिवर्तन, सामाजिक विकास, ठीक है, इन दोनों के बारे में आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, ऊपर ही वाला क्वेश्चन है लेकिन यहाँ पर अंतर दिया गया है बस। ठीक है, ओके, भारत में पश्चिमीकरण कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। सामाजिक संरचना का अर्थ ये हमेशा आता, कभी भी ऐसी परीक्षा नहीं हुई जिसमें सामाजिक संरचना आया ना हो, ये आपकी भी परीक्षा में फंसेगा तो तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, ओके, और मैं आपको और क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट कृषक आंदोलन है, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है। श्रमिक आंदोलन है, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है। ठीक है, दलित से आप क्या समझते हैं, ये भी परीक्षा में कई बार आ चुका है। ठीक है, तो हेल्पफुल क्वेश्चन है और आप लोग को तैयार करना बनता है। दलित आंदोलन भी कई बार आ चुका है। ठीक है, तो दलित आंदोलन, कृषक आंदोलन, ठीक है, श्रमिक आंदोलन, ठीक है, महिला आंदोलन, ये सब कॉमन क्वेश्चन होते हैं। इन्हीं में से सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में फंसेंगे और एक प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी से जुड़ा क्वेश्चन आएगा। ठीक है, वाला क्वेश्चन कई बार आ चुका परीक्षा में। सूचना प्रौद्योगिकी से आप क्या समझते हैं, इसके मुख्य प्रकार बताइए। ठीक है, तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको टेली व्हाट्सएप पे लिंक कर देंगे, तो आप लोग वहाँ पे तैयारी कर लीजिएगा। बाकी जो जो मैंने बताया उन पे आपको जरूर तैयार करके जाना है ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल सके।
और कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछे और Telegram व्हाट्सअप का लिंक वीडियो के ही डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन हो जाइएगा। और जब पेपर हो जाइएगा तो उसी नंबर पे आप लोग हमें क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिएगा जिस पे आप लोग लिंक होंगे अभी, ठीक है। जय हिंद।